जय शनिदेव। अगर आपकी राशि वृषभ है तो ये वीडियो आपके लिए है। मैं स्वामी राजर्षि shani peeth mandir से आज आपके लिए बहुत जरूरी जानकारी लेकर आया हूं। जैसा कि आपने थंबनेल में भी अब तक देख लिया होगा, 24 अगस्त से लेकर 16 सितंबर तक ग्रहों के राजकुमार बुध देवता सिंह राशि के अंदर वक्री रहने वाले हैं। पहले से ही शुक्र देवता कर्क राशि के अंदर वक्री हो रखे हैं। इसके साथ साथ शनिदेव भी कुंभ राशि में अभी इस समय पर वक्री चल रहे हैं। ऐसे में ये जो तीसरा ग्रह है बुध, वो भी अब यहाँ पर वक्री होने जा रहा है और इसका क्या प्रभाव वृषभ राशि पर पड़ने वाला है, मैं आपको ये विस्तार से बताने के लिए आज आया हूं। पहले हमें ये सुनिश्चित करना है कि आपकी राशि वृषभ राशि है। आपकी कुछ क्वालिटीज के बारे में मैं आपको बता रहा हूं जिससे आप ये सुनिश्चित कर सकते हैं कि अगर आप भी इससे रेजोनेट करते हैं, यानी कि आपको भी लगता है कि ये क्वालिटीज आपके अंदर हैं, तो इसका मतलब आपकी राशि भी वृषभ राशि है। चलिए अब बात करेंगे कि वृषभ राशि के जातकों के ऊपर बुध देवता के वक्री होने का क्या प्रभाव पड़ेगा। उसके पहले हमें यह सुनिश्चित करना है कि आपकी राशि वृषभ राशि है। तो अगर जन्म समय पर ठीक से पत्रा देखकर आपका नाम टी या वी या बी इन अक्षरों से रखा गया है तो इसका मतलब है कि आपकी राशि वृषभ राशि है। इसके अलावा आपकी कुछ क्वालिटीज के बारे में मैं आपको बता रहा हूं जिससे आप ये सुनिश्चित कर सकते हैं कि अगर आप भी इससे रेजोनेट करते हैं, यानी कि आपको भी लगता है कि ये क्वालिटीज आपके अंदर हैं, तो इसका मतलब आपकी राशि भी वृषभ राशि है। तो वृषभ राशि के जातक बहुत ही प्रैक्टिकल होते हैं, वो ज्यादातर इमोशंस में बहकर डिसीजन नहीं लेते हैं। अधिकतर उनके जो डिसीजन होते हैं वो बहुत ही प्रैक्टिकल होते हैं, तथ्यों पे आधारित होते हैं। इसके साथ साथ वो बहुत ही पेशेंट भी होते हैं। उन्हें डिसीजन लेने में कुछ समय लग सकता है, परंतु उनके ज्यादातर डिसीजन जो होते हैं वो सही बैठते हैं, क्योंकि वो बहुत ही पेशेंसफुली हर तथ्य को एनालाइज करने के बाद, हर फैक्ट को समझने के बाद ही अपना डिसीजन लेते हैं। एक जो नेगेटिव क्वालिटी हमने वृषभ राशि के जातकों के अंदर देखी है, आपको देखना है कि आपके अंदर है कि नहीं, कि कई बार आप थोड़े मटीरियलिस्टिक हो जाते हैं। मटीरियलिस्टिक का मेरा अर्थ है कि आप कई बार कुछ भी चीज जो परसू करते हैं उसके पीछे पैसा एक प्रमुख कारण होता है, या किसी चीज को हासिल करना, किसी चीज को प्राप्त करना आपका मोटिव बन जाता है, तभी आप किसी एक्टिविटी में पार्ट लेते हैं, किसी डिसीजन में सहयोग देते हैं, किसी कार्य में हाथ बटाते हैं। तो जब तक आपका स्वार्थ उससे सिद्ध नहीं होता तब तक आप उस काम को हाथ नहीं लगाते हैं। तो हर राशि के अंदर कुछ अच्छी बातें होती हैं, कुछ बुरी बातें होती हैं, इनका बुरा कभी नहीं मानते, बल्कि जो व्यक्ति अपने जीवन में अपनी कमजोर बातों को समझ के, अपनी खराब क्वालिटीज को समझ के सही डिसीजन लेता है, उनको सुधार करने का उनमें प्रयास करता है, वो निश्चित रूप से अपने जीवन में प्रगति करता है। और एक बहुत जरूरी बात भी वृषभ राशि के जातकों को बता दूं कि भगवान श्री कृष्ण ने भी वृषभ राशि के अंदर जन्म लिया था, तो क्या उनके अंदर खराब क्वालिटीज थी? नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। जो क्वालिटीज उनके अंदर थी उनको उन्होंने वश में किया था, अपनी इंद्रियों को अपने वश में किया था, उनकी इंद्रियां उनके कंट्रोल में थी, जो उनके सेंसेस थे उन पर उनका हर प्रकार से कंट्रोल था, जिसकी वजह से जो नेगेटिव ट्रेट्स हैं वो भगवान श्री कृष्ण के अंदर देखने को नहीं मिलते हैं। अब हमने ये तो सुनिश्चित कर लिया कि आपकी राशि वृषभ राशि है। बात कर रहे थे हम लोग कि अब जब बुध वक्री होंगे तो उसका क्या प्रभाव वृषभ राशि के जातकों के ऊपर पड़ेगा। तो देखिए, अब बात करेंगे, मैं आपके सामने कुंडली प्रस्तुत कर रहा हूं जिससे हमें समझ में आएगा कि वक्री बुध आपके ऊपर क्या फल लेकर आने वाले हैं। तो देखिए, यहाँ पर शत्रु जो हैं वो राहु, बृहस्पति और शनि बने हुए हैं, जो कि लाल रंग में है। उनकी दृष्टि यहाँ पर बुध देवता के ऊपर है, परंतु जो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि वो शुक्र देवता के इस समय पर मित्र बने हुए हैं। शुक्र देवता से मित्रता इसलिए जरूरी है क्योंकि वो लगन स्वामी है, यानी कि शुक्र का बल यहाँ पर बुध को प्राप्त जरूर होगा। चलिए, इसके आधार पर अब फलादेश क्या बनता है। तो देखिए, मैं कहूंगा गाड़ी, मकान लेने का ये एक अच्छा समय हो सकता है। क्यों? क्योंकि सूर्य अपने घर में विराजमान है, उनके साथ बुध की कोई शत्रुता यहाँ पर नहीं नजर आ रही है, इस वजह से बुध कोई प्रॉब्लम नहीं डाल रहे। तो सूर्य का अच्छा पीरियड है, तो निश्चित रूप से घर, गाड़ी, मकान आप कुछ भी लेना चाहें इस समय पर, उसके लिए समय अच्छा है। चाहे टू व्हीलर हो चाहे फोर व्हीलर हो, आप वो इस समय पर खरीद सकते हैं। कहां पर सतर्कता बरतने की जरूरत है उसको एक बार समझ लें। तो देखिए, संतान को कोई परेशानी हो सकती है, हो सकता है वो बीमार पड़ जाए, जिससे घर का जो माहौल है वो बुरी तरीके से प्रभावित हो जाए। इसी के साथ साथ रिलेशनशिप में भी सावधानी बरतने की आवश्यकता है। हो सकता है आपके पार्टनर कोई ऐसी बात कह दे जो आपको चुभ जाए, या हो सकता है आप कोई ऐसी बात कह दे जो आपके पार्टनर को चुभ जाए, और ये आपके रिलेशनशिप में परेशानियां लेकर आ सकता है।
इसके साथ साथ कहां पर और सतर्कता बरतने की जरूरत है एजुकेशन की दृष्टि से। देखिए, हो सकता है घर के माहौल में थोड़ा सा तनाव बढ़ जाए। ये एक तनाव हो सकता है आपके वर्कलोड की वजह से हो, आप खुद स्ट्रेस में हो कि भाई मेरे ऊपर इतना सारा काम है या मेरे एक्सपेंसेस इतने ज्यादा बढ़ गए हैं, इसकी वजह से मेरा वर्कलोड बहुत ज्यादा हो गया है कि भाई मेरे को कमाना है और पैसा कमाना है। इस चिंता की वजह से आपके जो घर का माहौल है वो खराब हो सकता है और हो सकता है इसका जो प्रभाव है वो उन छात्रों पर पड़े जो कि इस समय पर अपने बहुत इंपॉर्टेंट दौर के अंदर हैं, जिनके लिए कुछ समय में ही एग्जाम्स आने वाले हैं और इससे उनकी पढ़ाई प्रभावित हो सकती है, इससे उनकी फोकस और कंसंट्रेशन पावर में परेशानियां आ सकती है। इसके साथ साथ एक और जो परेशानी नजर आ रही है, हो सकता है कि आपके जो बच्चे हैं वो स्कूल में कुछ शैतानियां करें जिसकी वजह से उनकी टीचर्स आपको बुला लें और आपको उनकी वजह से डांट फटकार सुननी पड़े या कुछ कहा सुनी हो जाए। तो ऐसी समस्याओं से आपको सावधान रहने की जरूरत। अब इस समय पर आप क्या ऐसा कर सकते हैं जिससे कि इन परेशानियों से आप बच जाएं। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये कहूंगा कि आप हमारे shani peeth mandir में इस शनिवार को लगने वाले जनता दरबार में आकर मुझसे मुफ्त में अपनी जन्म कुंडली को दिखाएं। मैं आपको निश्चित रूप से ऐसे उपाय दूंगा जो कि आपकी हर परेशानी को दूर कर सके। मेरे उपाय वैदिक ज्योतिष पर आधारित होते हैं, साथ साथ क्योंकि मैंने ट्रिपल I T Gwalior, जो कि देश का एक प्रमुख प्रौद्योगिकी यानी कि इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट है, वहां से पढ़ाई की है, वहां से अपनी मास्टर्स इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की डिग्री हासिल की है। तो उसके बाद जो मुझे अनुभव हुए हैं, इन सब के आधार पर मैं आपको सटीक परामर्श दूंगा। और एक जो विशेष बात है जो हमें सभी लोगों से अलग करती है, वो हमारा एजुकेशनल बैकग्राउंड है। आप कभी भी हमारे मुख से ऐसी बातें नहीं सुनेंगे कि आपके ऊपर किसी ने काला जादू कर दिया है, आपके ऊपर कुछ किया कराया है, किसी की बुरी नजर है, कोई तांत्रिक क्रिया कर रहा है। ये सब बातें कभी भी शनिपीठ मंदिर में नहीं की जाती। क्यों? क्योंकि हम लोग एजुकेटेड बैकग्राउंड से हैं, हमें मालूम है कि ये साधना संभव तो है, ये तांत्रिक क्रियाएं वगैरह सब करना संभव तो है, पर ये हर किसी ऐरे गहरे नत्थु खैरे की बस की बात नहीं है। अगर इस दुनिया में 700 से 800 करोड़ लोग हैं तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं मुट्ठी भर यानी कि 50 से 100 लोगों से ज्यादा इस विद्या को नहीं जानते होंगे जो तांत्रिक विद्याएं होती है, जो काले जादू से संबंधित विद्या होती है। ऐसे 50 से 100 ही लोग इस पूरे दुनिया में होंगे।
तो उनसे आपका पाला पड़ जाए इसकी संभावना खुद ही सोचिए कितनी कम है। तो ये जो तांत्रिक क्रियाएं हैं, जो काला जादू की जो बातें करते हैं कि भाई नजर लग गई है, आपके ऊपर किसी ने कुछ कर दिया है, ऐसी कभी बात आपको हमारे शनिपीठ मंदिर से सुनने को नहीं मिलेगी। हम आपको वैदिक ज्योतिष के आधार पर यह बताएंगे कि आपकी जन्म कुंडली में क्या परेशानी है जिसकी वजह से ये जो समस्या आपके सामने आ रही है, चाहे आपका स्वास्थ्य खराब रहता हो, रिलेशनशिप में प्रॉब्लम हो या फिर व्यापार मंदा चल रहा हो, हम हर संभव मदद आपको इस शनिपीठ मंदिर में देंगे। और आपसे पहले बहुत से भक्त हमसे मिलकर अपनी परेशानियों के उपाय ले चुके हैं, जिनके वीडियोस भी हमारे इस चैनल पर हैं, आप उन्हें अपने रेफरेंस के लिए देख सकते हैं। तो आशा करता हूं इस शनिवार को आपकी और मेरी मुलाकात जरूर होगी और इस जनता दरबार में आप वैदिक ज्योतिष के उपाय प्राप्त करके अपने जीवन में बदलाव जरूर महसूस करें। इसके अलावा अगर आप अन्य राशियों पर बुध देवता के वक्री होने का प्रभाव जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, या फिर इस वीडियो को भी आप देख लीजिए, यहाँ पर बाकी राशियों की मैंने चर्चा की हुई है। जय शनि।